आज की तारिक में किसी भी कंट्री के पास हर बेरोज़दार विक्ति को नोकरी देने का और या इसको इतना बिजनिस के प्रतिकेपल बनाने का समय नहीं है आज की तारिक में डिरेक्ट सेलिंग है जिसमें इच और एवरी आदमी को पूरी पूरी अपरजनिटी है और इंडिपिटेंड वो बिजनिस कर सकता है तो सोड़ा समय लगेगा लेकिन मुझे हंडेट पसंद लगता है कि समय के साथ जैसे फिल्मों की प्रस्तितियां बदली है उसने डिरेक्ट सेलिंग की बदलेगी जज़ भी समझेंगे पुलिस वाले भी समझेंगे आने वाले समय में आप देखेंगे कि इस फिल्ड का ना आसाम में तुमारी डाउन लाइन जो है वो भग्वान के सामने बोलेगी ओम जय जगदिस हरे तो तुम्हारे घर में आएंगे हरे तो मैं विजन की बात करता हूं और मैं विजन की बात करते वे कहता हूँ आपको कि अभी आपको हमें लगता है कि बदरेक्ट सेलिंग जो क्योंकि उनकी गलती नहीं थी, उन्होंने जो अपने जीवन में समझा था, जितना उनका नोलेज था उसके बारे में उन्होंने मेरे को का और मुझे लोन नहीं दिया था, लेकिन आज स्थिती बिल्कुल अलग है, आज मेरे पास बड़ा कारोबार है, सब लोग देखते हैं, लेकिन जैसे मेरे पास हैं, वैसे जब हिंदुस्तान में कहीं लोग बढ़ेंगे, जब इनकी संख्या बढ़ेगी, तो धिरे धिरे समाज को लोगों को समझ में आएगा, और वो दिन दूर नहीं है, मैं आपको चैलेंज के साथ कह सकता हूँ, वो दिन दूर नहीं है, कि आ उन सा प्रोपेशन में लड़का काम करता है, जिसके पास पेसा भी है, समय भी है, इजज़त भी है, सोरत भी है, सरकल भी है, टाइम भी है, खुब सारा पेसा भी है, तो वो डिरेक्ट सेलिंग के लाओ, और कोई बिजनस नहीं हो साथ यह तो हमारे यंगेस्टर्स और जो तरीस साल का जो खियास है डारेक्ट सेलिंग का हिंदुस्तान का, उसके अंदर बहुत कुछ परिवर्टन आ गया है, गोवर्वेंट पहले यह बात मानने तक के लिए तक के लिए तक कोई बिजनस होता है, लेकिर आज गोवर्वेंट इनिशेट लेती है, और गोवर्वें के साथ मैं इस इनिर्ट्री पे काम कर रहे हैं